Welcome to my YouTube channel Key 90s। Friend, आज मैं आप लोगों को बहुत ही इम्पोर्टेंट खबर के बारे में बताने आया हूं, जो कि यूपी डीएलएड से संबंधित है। अब आप लोगों के मन में एक क्वेश्चन उत्पन्न हो रहा होगा, क्वेश्चन पैदा हो रहा होगा कि मैंने यहाँ पर ये क्या लिख क्यों लिखा है कि जाने क्या फॉर्म भरने के बाद संशोधन होगा, जबकि मैंने पहले से गाइडलाइन में आप लोग को बता रखा है कि संशोधन नहीं होगा। लेकिन कुछ खबर है जो कि आप लोगों को बताना बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट रखता है। ये मैटर करता है कि आप लोग उस खबर को जानकारी शुरू से आखिरी तक लेंगे। अब देखिए, जो भी हमारे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं तथा वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें। अगर लाइक और शेयर करते हैं आप लोग तो जो वीडियो हम बनाते हैं कि हमको लगेगा कि मेरे द्वारा बनाई गई जो वीडियो है आप लोगों को अच्छी लग रही हैं। अगर आप लोग को अच्छी लगेगा, ठीक है, तो मैं और भी मेहनत करके आप लोगों के लिए जानकारी इकट्ठा करूंगा और उस जानकारी को आप लोगों से शेयर करूंगा। तो यदि कोई आपत्ति ना हो तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ठीक है। और यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ठीक है, और बेल के आइकन को दबा दें। मैं बता दूं कि चैनल सब्सक्रिप्शन सब्सक्राइब बटन जो होता है वो रेड कलर का होता है, जो कि नीचे दिया गया है, और बेल के आइकन को बगल में जो बेल का आइकन बना होता है उसे दबाना मत भूलें। अगर आप बेल के आइकन को दबाएंगे तो जो चैनल के द्वारा जो नोटिफिकेशन है, ठीक है, जितनी भी वीडियो हैं जैसे हम लोग डालेंगे तुरंत ही आप लोगों के मोबाइल में तुरंत उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। शायद वो खबर आप लोगों के लिए या फिर आपके परिवार के लिए बहुत ही मैटर रखती हो। चलिए देरी न करते हुए हम लोग वीडियो को प्रारंभ करते हैं। देखिए, अब सामने आप लोगों के एक मैंने स्लाइड लगाया है, उस स्लाइड से एक इंफॉर्मेशन है, ठीक है। वो इंफॉर्मेशन आखिर है क्या, वो क्या मैटर रखती है, आखिर उस इंफॉर्मेशन का मतलब क्या है, इसमें आप लोगों को मैं पूरी जानकारी दूंगा। आप लोग चिंता मत करिए, घबराइए मत। अगर आपका फॉर्म गलत हो गया है तो मैं गाइडलाइन में आप लोग को लिखे बता दे रहा हूँ कि यूपी अब ठीक है, यूपी बीटीसी के लिए आवेदन प्रक्रिया आवेदन आर, ठीक है, ऑनलाइन जो है वह चलेगी। जो भी आवेदन प्रक्रिया है वह ऑनलाइन ही रहेगी। यूपी डीएलएड के लिए आपको सारी जानकारी ऑनलाइन डालनी होगी, यानी आपको कोई भी जानकारी जो है, जो भी मैंने डॉक्यूमेंट्स वगैरह बताए हैं, अपना नाम फिलअप करना, वो सभी ऑनलाइन आप लोग को जमा करनी पड़ेगी। आगे क्या है कि उम्मीदवार को बता दें कि अगर नाम, जन्मतिथि, ठीक है, और पता आदि में गलती आ गई तो कोई भी सुधार नहीं किया जाएगा। बहुत बच्चों ने मुझसे ये पूछा था, सर ये बताइए अगर मेरा गलत हो गया है तो मैं क्या करूं। दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं, देखिए कोई अभी तक ये इंफॉर्मेशन नहीं दिया गया है कि ये जो संशोधन है वह नहीं किया जाएगा। देखिए ये आगे एक पेपर की मैं कटिंग लेकर के आया हूँ, इसमें देखिए बताया गया कि पहले पूरी खबर सुनिए, ठीक है, और साथ ही ठीक है बता दें कि आवेदन फॉर्म में सुधार करने के लिए विंडो कुछ निर्धारित समय के लिए खोली जाएगी। देखिए अब यहाँ पर ये कंफर्म कर दिया गया है कि तुरंत तो नहीं होगा, ये तो पक्का है कि तुरंत संशोधन नहीं होगा। पहले क्या होता था, तुरंत संशोधन हो जाता था, आप तुरंत संशोधन करवा लीजिए, हो जाता था। लेकिन इस बार तुरंत संशोधन नहीं कराया जाएगा, लेकिन संशोधन होगा कुछ निर्धारित समय के लिए। यहाँ पर देखिए कुछ निर्धारित टाइम के लिए क्या हुआ, विंडो को ओपन किया जाएगा। अब देखिए उम्मीदवार आवेदन पत्र में सुधार के कौन-कौन से टिप्स अपना सकते हैं, ये भी लेकर के आया हूँ। आप लोग को करना क्या पड़ेगा, नंबर एक में क्या है कि सबसे पहले उम्मीदवार पूरी डीएलएड आधिकारिक, ठीक है, यूपी फॉर यूपी डीएलएड आधिकारिक, ठीक है, साइट पर जाएं। आपको यूपी डीएलएड की जो आधिकारिक साइट है उस पर आप लोगों को जाना है और जाने के बाद में अपना पंजीकरण नंबर और पासवर्ड को फिल करना है और लॉगिन कर देना है। इतना करने के बाद में आवेदन में सुधार ऑनलाइन पर क्लिक करें और उसमें सुधार करें, ठीक है। देखिए ये प्रक्रिया तभी होगी, ध्यान समझिएगा, ये प्रक्रिया तभी होगी जब गवर्नमेंट की तरफ से संशोधन प्रक्रिया को प्रारंभ किया जाएगा, लेकिन अभी ऐसी कोई प्रक्रिया नहीं चालू है। आगे क्या है, उम्मीदवार सुधार करने के बाद ध्यानपूर्वक सबमिट कर कर सकते हैं। देखिए ये जो होल प्रोसेस मैं बता रहा हूँ यहाँ पर संशोधन की, ठीक है, ये तभी ही संभव है, ठीक है, जब ये जो विंडो है संशोधन वाली वह ऑन हो जाएगी। दोस्तों अगर ये जानकारी आप लोग को अच्छी लगी है और ये जानकारी आप लोग समझ पाए हैं तो प्लीज़ लाइक कर दें चैनल वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल के आइकन को ज़रूर से ज़रूर दबा लें। और भी एक जानकारी है।
जैसा कि मैं हर वीडियो में बताता हूं कि एक अगस्त, एक अगस्त बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट डे है। एक अगस्त से, ठीक है, चैनल पर क्लासेस उपलब्ध कराई जाएंगी यूपी बीटीसी फर्स्ट सेमेस्टर, ठीक है, जो फर्स्ट सेमेस्टर है तो इसकी जो है वह क्लास जो है स्टार्ट करा दिया जाएगा एक अगस्त से, जो कि अपलोडेड होंगी, ठीक है, अपलोडेड होंगी और लाइव नहीं चलेगा लेकिन अपलोडेड कराया जाएगा, ठीक है। और लगभग के लिए अगस्त के बाद, ठीक है, लगभग सितंबर में हम लोग लाइव क्लास लेकर के आएंगे, ठीक है, यानी कि लाइव क्लास लेकर के आएंगे। आप लोगों को मेरे द्वारा लाइव क्लास की जो है इंफॉर्मेशन और जो लाइव क्लास में जो पढ़ाया जाएगा उसकी जानकारी आप लोग को हम देंगे, ठीक है। कितनी टाइम क्या लाइव क्लास चलेगी, मेरा चैनल का शेड्यूल क्या है, उस शेड्यूल को पूरी तरीके से आप लोगों को शेयर किया जाएगा। और इन्फॉर्मेशन आगे है, यदि आपको कोई प्रॉब्लम आती है फॉर्म भरने में, ठीक है, तो ये व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है, ये व्हाट्सअप नंबर है, ठीक है। अब आप लोग इस व्हाट्सअप नंबर का यूज करके कोई भी इंफॉर्मेशन प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों एक जानकारी और दे दूं, प्लीज़ सबसे रिक्वेस्ट है कि कॉल मत करिएगा, ठीक है। अब आप लोग कॉल करते हैं तो प्रॉब्लम होने लगती है, भाई मैं अगर उपलब्ध नहीं हूँ कॉल लेने के लिए, तो आप लोग मन में सोचने लगते हैं कि फर्जी का नंबर है, ठीक है। तो प्लीज़ कॉल मत करिए, ठीक है, और व्हाट्सएप करिए। व्हाट्सएप पर तुरंत आपको रिपीट नहीं दिया जाएगा। आपके जो कमेंट हैं, जो भी आपका प्रश्न है, क्वेश्चन जो आप लोग पूछेंगे, उसका आंसर जो है आपको शाम को दिया जाएगा, ठीक है, शाम को दिया जाएगा। तो प्लीज़ जो है पेशेंस रखें और अपना क्वेश्चन इस व्हाट्सएप नंबर पर सेंड करें, ठीक है दोस्तों। अब हम लोग, अगर ये आप लोग को जानकारी समझ में आ गई हो, ठीक है, तो नंबर नोट कर लीजिए, नंबर आपकी स्क्रीन पर आ रहा है। और हम लोग आगे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and thank you.